नमस्कार साथियों, कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद यही करता हूँ कि सभी साथी मेरी तरह परेशान होंगे। ए, कोई मित्र जुड़ा नहीं है अभी, जुड़ जाइए कुछ मित्र और बताइए किसी को क्या क्या बातें ऐसी हैं जो समझ नहीं आ रही हैं। कल से सब बहुत परेशान थे, भैया लाइव आ जाओ, लाइव आ जाओ। अच्छा, कल सभी को पता होगा, जैसे जो इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ के जो समर्थक लोग हैं, राम राम भाई राम राम, जो समर्थक हैं उन्होंने कल एस सी आर टी में धरना दिया था और लगभग उनका धरना सफल हुआ है और 9 तारीख को उन्होंने फिर से धरने का आह्वान किया है, इसलिए कि अगर उनकी मांगें नहीं मांगी जाती हैं और चयन सूची जारी नहीं की जाती है। अच्छा देखिए, मुख्यमंत्री जी ने तो लगभग दो हफ्ते पहले इस बात को कहा था कि इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर नियुक्ति दे दे सरकार एक हफ्ते में। तो ये बात समझ में आती है कि आखिर इतने दिन क्यों लग गए, क्यों अब तक कुछ हुआ नहीं। तो मित्रों, इसका मैं आपको बता देता हूँ कि अधिकारी, मुख्यमंत्री जी ने तो कह दिया कि आप नियुक्ति दे दो, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, लेकिन अधिकारी इस बात को जानते हैं कि इकतीस हज़ार पदों पर नियुक्ति करना किसी भी तरह से संभव नहीं है, चाहे वो कोई सा भी तरीका अपना लें। इससे पता है जो समर्थन कर रहे हैं ना, जितने अभ्यर्थी समर्थन कर रहे हैं वो मोस्टली वो हैं जो इकतीस हज़ार में इनका नाम आ रहा है। अब वो ये मान के चल रहे हैं कि इस ऊपर से इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ की जो सूची है वो उठा ली जाएगी और जो जिला उनको मिला हुआ है जो वहीं पे उनको नियुक्ति मिल जाएगी। अच्छा, वैसे सरकार यही चाहती थी कि आप लोग इसके लिए भी धरना कीजिए और आपने वही किया जो चाहते। अच्छा, मैं आपको अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहूँगा, उसके बाद आप लोग पूछ लीजिएगा, जो भी जिसको जो बात समझ में ना आ रही हो या जो जिसके प्रश्न हो, सबका जवाब दे दूंगा, कोई समस्या नहीं है। देखिए, सरकार ने जो जो भर्ती हमारी जो हो रही है, ये उनहत्तर हज़ार का जो जियो निकल चुका था, जियो जो जारी किया गया था पहले, ये उस पर भर्ती हो रही है। ये भर्ती का जो मूल जियो है वो उनहत्तर हज़ार भर्ती के लिए है। इसमें पहले ही कहा गया है कि जिस हिसाब से भर्ती होनी है, जिस हिसाब से भर्ती होनी है कि जिसको जितनी कैटेगरी वाइज सब करके कायदे से सबको सीट दी जाएंगी, सबको नियुक्ति दी जाएगी। अच्छा, अब अगर ये ये कह रहे हैं इकतीस हज़ार काम करेंगे तो पहली बात तो उनको जियो चेंज करना पड़ेगा। देखिए, जियो चेंज कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ये लोग कर देंगे, कोई इनको फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इनको तो चाहिए भर्ती फंसे। और ये ये पक्का है, जियो चेंज किए बिना ये भर्ती संभव नहीं है। क्योंकि देखिए, जब उनहत्तर हज़ार पदों की बात चल रही थी तो उसमें सीधी सी बात है कि आपके चौंतीस हज़ार पद, लगभग चौंतीस साढ़े चौंतीस हज़ार पद जो थे अनरिजर्व कैटेगरी के थे, उसमें सबको अनरिजर्व में तो सभी आते हैं, उस तरह से हो जाता, इन सबको नियुक्ति मिलती। लेकिन अब क्या बात हो रही है, इकतीस हज़ार की बात चल रही है। तो इकतीस हज़ार के लिए अगर ये नया जियो जारी करते हैं, ये कहते हैं इसे अलग भर्ती मान ली जाती है, तो फिर परीक्षा तो उनहत्तर हज़ार पे हुई है, ये भर्ती तो उनहत्तर हज़ार पे हो रही है, तो ये तो संभव ही नहीं होगा, है ना। ये लोग कर देंगे। मुझे ऐसा लगता है कि सरकार अपनी जिद में, और जो हमारे आजकल, अब मैं किसी का नाम नहीं ले सकता, लेकिन सब अपने, कुछ लोग ऐसे हैं जो अगर खुद चयन हो रहा है उनका, तो भैया मेरी तो शुभकामनाएं हैं आपके लिए, आप चयन लीजिए, कोई समस्या नहीं है यार। आप अपने हक के लिए लड़िए, मैं अपने हक के लिए लड़ूंगा। हमारा तो दुश्मन रिजवान अंसारी भी नहीं है, वो भी भाई अपने हक के लिए लड़ा, वो तो अच्छी चीज़ है कि अपने भाइयों के हक के लिए लड़ रहा है। और भैया ये भारत है, लोकतंत्र है, यहाँ सब अपने हक के लिए लड़िए। तो जो मेन बात बताता हूँ मैं कि इन्हें मूल जो जियो है उनहत्तर हज़ार का, उसमें परिवर्तन करना पड़ेगा। और देखो आप भर्तियों का इतिहास उठा लो, भर्तियों का इतिहास उठा लो आप, कि कभी भी जो भर्ती हुई है वो मूल विज्ञापन पे ही हुई है, चाहे भले ही वो हाई कोर्ट से फिर फैसला बदला हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट जाके हुआ हो, हमेशा जो मूल जियो होता है वही बहाल होता है। बाकी आप कितने करते रहो कुछ नहीं होगा। तो भैया मूल जियो जो था वो उनहत्तर हज़ार का था, तो भर्ती जो होनी है वो उनहत्तर हज़ार पे ही होनी है। वरना अगर ये इकतीस हज़ार की बात कर रहे हैं, इकतीस हज़ार भर लेंगे तो भरोगे तो आप उनहत्तर हज़ार में से ही। तो भैया आप ये बता दीजिए फिर पद ही कितने से बचे? आपने सैंतीस हज़ार पद उधर दे दिए, आठ हज़ार शिक्षा मित्र को ऑलरेडी मिल चुके, पैंतालीस हज़ार पद दे दिए। भैया आप अनरिजर्व कैटेगरी को कहाँ पर रखोगे? चलो आज आप इकहत्तर हज़ार के सापेक्ष लेके उन्हें आप नियुक्ति अभी उनकी वो जारी कर देंगे, लिस्ट जारी करेंगे और उन्हें नियुक्ति भी दे देंगे। कुछ मेरे भाई हैं जो अनरिजर्व कैटेगरी के हैं, वो ही ज़्यादा हाउल्ला कर रहे हैं कि इकतीस हज़ार हो जाए, इकतीस हज़ार हो जाए, इकतीस हज़ार हो जाए। भाई मुझे आपसे कोई समस्या नहीं है, आप लीजिए नियुक्ति, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बस हमें हमें ये चीज़ बता दीजिए आप कि आज आप ले लेंगे। भैया जब सड़सठ हज़ार की चयन सूची जारी हुई थी, हम सभी बहुत उत्साहित थे कि अब तो नियुक्ति हो जाएगी छः तारीख को, लेकिन क्या हुआ, हुई नियुक्ति? भैया कायदे से अगर काम करते, सब लोग मिलके सड़सठ हज़ार के लिए लड़ते, एक धरना करते हम सब लोग मिलके और कहते कि ऑर्डर के लिए आप जोर लगाइए। शौर्य भाई ये बताइए आप मुझे, परिवर्तन क्यों नहीं करना पड़ेगा जियो में? जो मूल जियो है वो उनहत्तर हज़ार का है, उसमें आप कैटेगरी वाइज बांट दीजिए। अब आप उनहत्तर हज़ार में से अगर आपने सैंतीस हज़ार सीटें रिजर्व कर दी तो बचती कितनी सीटें हैं? अब जो सीटें, कितनी सीटें बची हैं अनरिजर्व के लिए क्या बचा उसमें? क्योंकि जो शिक्षा मित्र हैं वो सारे के सारे अनरिजर्व में ही जाएंगे। और जिसको ये लगता है ना, अरे कोई दादा नहीं है यार विवेक भाई, हमारे सामने कोई दादा नहीं है यार, किसी से कोई खौफ थोड़ी है, हम किसी का लेके थोड़ी खा रहे हैं यार। ज़िंदगी भर अपनी मेहनत का खाया है, अपना पैसा खाया, किसी के कोई ना किसी से एक रुपये चंदा लिया है, ना हम कभी आगे आए हैं। अब मजबूरी है यार, वरना हम तो एक बार नियुक्ति हो जाती हम तो कभी हाईलाइट ही नहीं होते। अब मजबूरी पड़ रही है।
अरे अखिलेश भैया, आप, मैं समझ रहा हूँ भैया बात सही है, लेकिन देखिए यार आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ इस बात को कि जियो में परिवर्तन करना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन हाँ हम इसके साथ ये भी जानते हैं कि सरकार भी अड़ियल है यार, वो कोई कर कुछ भी सकती है, उनका कोई भरोसा नहीं है, ठीक है, और वो चाहते ही हैं भर्ती फंस जाए, ठीक है। तो यार पहले मेरी एक मेन बात सुन लो, उसके बाद मैं सबसे बात करूँगा। तो मेन चीज़ यही है कि अगर उन्होंने क्या बोलते हैं मूल जियो में परिवर्तन कर दिया तो फिर भर्ती वैसे फंस जाएगी। इसके लिए कितनी देर टिकोगे आप बताओ सुप्रीम कोर्ट में? अगर हम सुप्रीम कोर्ट में जाके एक, सुप्रीम कोर्ट तो बहुत दूर की बात है, अभी तुम एनसीवीसी को सेटिस्फाई नहीं कर पाए हो। अगर दस बच्चे चले गए जाके रिजर्व कैटेगरी के कि सर इनके तो पद ही नहीं है, इनको ज्वाइनिंग कैसे मिल गई? देखिए मैं किसी को वो नहीं कर रहा हूँ कहीं कभी, अब, अब मुझे ये मत समझना कि मैं एमआरसी का विरोधी हूँ या मैं किसी उसका विरोधी हूँ, मैं किसी का विरोधी नहीं हूँ, मैं बस आपको एक बात बता रहा हूँ, ठीक है। मैं तो सबसे बड़ा मेरा लक्ष्य यही है जो सड़सठ हज़ार चयनित हैं भैया इनको नियुक्ति मिल जाए बस, और कोई विरोध होगा ही नहीं, ना कोई भर्ती फंसने का कोई सीन बनेगा। लेकिन वही चीज़ है, अब नए नए तरीके गवर्नमेंट खुद फंसा रही है यार। आप मुझे खुद बता दो इस चीज़ को, और जो मैंने विधिक राय ली है भैया, दो, दो दिन से बात कर रहा हूँ मैं अपने विधि सलाहकारों से, तो उन वो भी यही कह रहे हैं, बोले दस मिनट ये बात नहीं टिकेगी, दस मिनट में ये वो हो, हो जाएगा, स्टे लग जाएगा फिर से, फिर वही चीज़ होगी। अभी पिछली बार आए थे हम लोग काउंसलिंग सेंटर से, कुछ भाइयों का तो बहुत बहुत दूर पड़ा था, मेरा तो कुछ नहीं है, मेरा तो घर के आठ किलोमीटर दूर पे वो है, मैं तो चला गया, मुझे कोई समस्या नहीं थी, वापस भी आ गया। तो कहानी वहीं आके रुकेगी। पिछली बार आप आए थे, फिर आप, आसान तो था ही नहीं कभी कि जियो में परिवर्तन करना। हमने बहुत इतिहास देखा है भर्तियों का, वही जियो बहाल होता है जो मूल जियो था, और मूल जियो जो है वो उनहत्तर हज़ार का है, और उनहत्तर हज़ार के सापेक्ष अगर आप सैंतीस हज़ार पद रिजर्व करते हो और फिर उन्हें किसी के लिए देते हो तो समझ लो वो हाई मेरिट वाले हैं सब। शिक्षा मित्र सारे हाई मेरिट हैं, सबको पता है पच्चीस नंबर लेने के बाद वो सबसे ऊपर निकल जाते हैं, टॉपर्स बन जाते हैं वो। अनरिजर्व कैटेगरी जो अभी लगभग आपके अट्ठारह हज़ार लगभग सिलेक्टेड भाई हैं, कितनों को दे पाओगे आप? दो एक हज़ार को भी नहीं दे पाओगे, पहले तो जगह ही नहीं बचेंगी। लेकिन कुछ टॉपर्स होंगे तो वो चले जाएंगे दो एक हज़ार, बाकी सोलह सत्रह हज़ार लोगों को आप बाहर कर दोगे। तो वही चीज़ है, मुझे तो ये लगता है बिल्कुल चिंतित मत होइए, जब भी ज़रूरत पड़े तो जैसे कहें वैसे समर्थन करना, जहाँ आने को कहें वहाँ आ जाइए बस, बाकी और कुछ नहीं है। बाकी चिंता मत करो, कुछ नहीं टिकना ये, ये कुछ नहीं होनी। इकतीस हज़ार, इकतीस हज़ार ये लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। नौ तारीख को धरना दिया है, देख रहा हूँ बड़ी भीड़ चल रही है कि इतने लोग उतने लोग, सब कुछ आओ यार, सब कुछ आओ, लेकिन उससे होगा कुछ भी नहीं। जैसे पहले तुमने लिस्ट जारी करवा ली धरना दे दे के जीत करके, क्या हाल हुआ यार, देखो सबने देखा है।
बाकी हमें नहीं लगता ये जियो में परिवर्तन इतना आसान है। सरकार तो जियो में परिवर्तन करना चाह रही है। अब ये खबरें उड़ रही हैं, अच्छा ये बताओ खबरें उड़ रही हैं, ठीक है मैं मानता हूँ यार, ए, सब खबरें फर्जी हैं, मुझे खुद लगता है ये सब चीज़ें हो रही है, क्योंकि इनको अधिकारी किसी को नहीं बता रहे यार। हम मिलने गए, हमें ढंग से कोई बात नहीं बताई उन्होंने। और जितने भाई ये सोच के बैठे ना कि ऊपर से इकतीस हज़ार ले ली जाएंगे, क्या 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 हलवा है, क्या क्या चल रहा है यहाँ पे? ये भर्ती है, ओपन भर्ती, कोई ये थोड़ी ना कि आपके सौ लोगों को बुलाना शादी में कि मैं ऊपर के बुलाऊंगा नीचे के बुलाऊंगा, ये कुछ नहीं होता ऐसा। हम्म। ठीक है रवि भाई, वो कोई नहीं यार, मेन चीज़ ये है, ये साठ पैंसठ पे ही भर्ती होगी और उनहत्तर हज़ार पदों के सापेक्ष ही होगी। अगर किसी को कोई मेरी बात से अभी सहमति नहीं रखता है तो भाई अभी मुझसे बात कर लीजिए आप लोग, और मेरा नंबर मेंशन है, आप उस पर कॉल कर लीजिए अगर ये कोई समस्या लगे तो, कि आप मुझे खुद बताइए ना, मैं, मैंने कोई अपनी मर्जी से नहीं बता रहा हूँ मैं ये बात, मैंने भी पता किया है, क्योंकि खाली घर में बैठने से कुछ नहीं होगा, काम करते रहिए। हम काम कर रहे हैं यार, हमारे साथी हैं सब मिलके हम लोग काम कर रहे हैं, कोई हमें मालूम है हमें नियुक्ति चाहिए और कैसे लेनी है वो भी हमें मालूम है कैसे लेनी है, जैसे गवर्नमेंट चाहती है वैसे ही लेंगे, लेकिन लेंगे ज़रूर। इतनी मेहनत की थी। अब वही चीज़ है, अगर ये हमारे जो इकतीस हज़ार वाले साथी हैं, जबकि मुझे इनसे कोई समस्या नहीं है, मैं इसीलिए किसी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन अगर ये सब मिलके हमें आह्वान करते हो, हम सब लोग मिलके यार वहाँ जाते और धरना देते इसके लिए कि आप ऑर्डर की गुजारिश करो। ऑर्डर को चलो हम एक बार ये है कि सुप्रीम कोर्ट के उसमें नहीं बोल सकते, हस्तक्षेप नहीं कर सकते, लेकिन इतना तो कर ही सकते थे सभी लोग मिलके कि गवर्नमेंट से ये बात कर सकते थे अपनी एक जन आंदोलन के द्वारा कि हम सीधे कहते हैं उनसे कि जब आप कह रहे हो कि हमारे पास इक्यावन हज़ार पद रिक्त हैं, उनमें हम दे देंगे, तो अभी दे दो, अभी दे दो यार, आप बाद में नई चीज़ थोड़ी आनी है, फैसला तो वही आना है, सबको मालूम है फैसला साठ पैंसठ पर ही आएगा। अच्छा, एक हमारे भाई कल ये कह रहे थे कि सरकार के चलते अगर फैसला साठ पैंसठ पर आता है तो नियुक्ति देने के लिए बात है। अरे भैया बिल्कुल, मैं तो खुद कह रहा हूँ ये चीज़, अगर साठ पैंसठ पर फैसला आता है तो सरकार तो नियुक्ति देगी, तब वो क्या कर सकती है। लेकिन भाई आप एक बात मेरी समझ के चलिए, अगर फैसला साठ पैंसठ के इतर कुछ भी आ गया, जीरो कर दी, चालीस पैंतालीस कर दी, संभव है या नहीं है यार? हाई सुप्रीम कोर्ट है भैया, और जज साहब के मन के ऊपर है यार। मुझे लगता है जज साहब को कहीं ना कहीं दिल में फील हो रहा है कि इतने लोगों को मैंने हटा दिया था, शिक्षा मित्रों को एक लाख सत्तर हज़ार को हटाया था इन्होंने, तो उन्हें लगता है कहीं ना कहीं उनके दिल में फील हो रही है कि मैंने गलत किया, इतने लोगों का रोजगार छीन लिया, उसी की भरपाई करने के लिए कुछ ना कुछ कर रहे हैं, वरना अब तक ऑर्डर भी आ जाना चाहिए था। तो अगर फैसला उसके बीच तब क्या करेंगे? तो गवर्नमेंट ने जिन इकतीस हज़ार को दे दिया उनको तो वो दे देगी, क्योंकि वो लोग तो यही के फिर कहेंगे कि हमें तो नियुक्ति मिल चुकी है, और कौन किसको निकाल पाए नियुक्ति दे के आज तक, ठीक है। फिर ये तो फिर इकतीस हज़ार भर्ती अलग हो गई।
इसमें कहाँ रिजर्वेशन फॉलो हुआ? क्योंकि पद तो उनतीस, उनहत्तर हज़ार ही थे जो हमने परीक्षा दी थी, शिक्षक भर्ती परीक्षा, वो उनहत्तर हज़ार के उसमें थी ना। इकतीस हज़ार से क्या मतलब है उसमें? इकतीस हज़ार कहाँ से जन्म ले रहा है? जज साहब ने ये कह दिया हाँ इनके लिए पद रिजर्व किए गए हैं, तो जज साहब को यार पहले तो जज साहब की गलती है, उसने बताना चाहिए था कि अगर आप, और सरकार ने ये बात उसी समय इसीलिए तो की थी कि हम इन्हें भर्ती कैसे देंगे फिर, क्योंकि संभव नहीं है। पहले भी संभव नहीं था, अब भी संभव नहीं है। अब पता नहीं कहाँ से दिमाग चला रहे हैं ये लोग अपना। संभव पहले भी नहीं था ये इकतीस हज़ार को देना, अब भी संभव नहीं है, लेकिन अपनी बस वही सरकार फंसाना चाहती है भर्ती, उसके लिए नए नए ड्रामे कर रही है और कुछ नहीं है। और हमारे अभ्यर्थी इसमें फंस जा रहे हैं। मतलब ठीक है भाई, हम तो यही चाहते थे अगर सब पदों की साथ भर्ती हो तो बहुत बेस्ट है, लेकिन सब पदों पे साथ भर्ती अगर नहीं करना चाहते हैं तो उसके लिए फिर तरीका अपनाया जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी मैं सभी भाइयों से ये गुजारिश करता हूँ, बिल्कुल दिक्कत ना लीजिए आप लोग, बिल्कुल भी दिक्कत ना लीजिए। अब पता चल चुका है सब कुछ कि ऐसे कुछ नहीं होने वाला। कर रहे हैं, ज़रूर कर रहे हैं ये लोग, जिद में अपनी कर रहे हैं। दस मिनट नहीं टिक पाएंगे सुप्रीम कोर्ट में ये लोग, दस मिनट बहुत कह दिया, दस मिनट भी मैंने। सीधी सी बात है, ये संभव नहीं है ये चीज़। तो करते हैं भाई, कुछ बताते हैं भैया अगर कैसा कुछ होता है। और अगर कोई भाई, हाँ वही चीज़ है यार, अग्रवाल भाई आप सही कह रहे हैं, अग्रवाल भाई, कि रिटायरमेंट की कगार पे हैं यार, इसलिए वो मुझे लगता है उन्हें ये अपने फैसले पे अफसोस हुआ है, इतने लोगों को निकाल दिया और इसलिए वो कर रहे हैं यार। हाँ नहीं आयुष भाई सही कह रहा है यार, देखो स्वार्थ तो सभी का अपना है यार, मैं भी अपना बता रहा हूँ, मेरा खुद का निजी स्वार्थ ही है, मुझे भी जॉब चाहिए यार, इसलिए कर रहा हूँ। और ये बात एक भाई ने मेरे सुबह कही थी कि अगर तुम्हारा नाम लिस्ट में आ गया तो क्या तुम करोगे? भाई अगर मुझे <laughs> उम्मीद होती अपना नाम लिस्ट में आने की तो मैं भी चुप बैठा होता। लेकिन हाँ ये चीज़ मैं आपको अपने दिल पे हाथ रख के ये बात बता सकता हूँ कि भर्ती देखो जो सच्चाई ये है, भर्ती तभी संभव है जब पूरे पदों पर एक साथ भर्ती हो। देखो ना तो इकतीस हज़ार रुपये अगर कल को ये कहते हैं सैंतीस हज़ार पहले कर दो तो भी नहीं हो पाएगी, तब भी संभव नहीं है। क्योंकि भैया बात यह है, हमने जितना इतिहास देखा है भर्तियों का, भर्ती हमेशा मूल जियो पर होती है और मूल जियो उनहत्तर हज़ार का था, उसी के हिसाब से भर्ती हुई थी। नहीं तो भैया सीधी बात है, इकतीस हज़ार अगर आप कर दोगे तो ये भर्ती तो वही है। अगर आप कहते हो इकतीस हज़ार में नई भर्ती है, नई भर्ती हम नहीं मान सकते, नया जियो बना दो, कैसे बना दोगे, परीक्षा तो उनहत्तर हज़ार को दी थी, तो कहाँ से ये सब कर पाएंगे? तो ये चीज़ संभव नहीं है। सबका एक ही वो होना चाहिए था, एक ही उद्देश्य से लड़ाई होती कि सतासी सड़सठ हज़ार पदों पर एक साथ भर्ती हो, लेकिन हम लोग गलत जगह लड़ रहे हैं। ठीक है यार, अब जब कहते नहीं है कि जब कोई और लड़ रहा है, वही यार हम भी लड़ना ज़रूरी है, क्योंकि कहते हैं संघर्ष करो विजय तो मिलेगी। अब विजय तो लेनी लेनी है और ऑप्शन नहीं है हमारे पास कोई।
किसी भाई को और कोई बात पूछनी हो तो प्लीज़ यार पूछ लो जल्दी जल्दी। कल कुछ भाई हमारे कह रहे थे कि भैया लाइव आकर कुछ बातें बताओ, और अब आप चिंता ना कीजिए, हर तरह से सब कुछ हमारा प्रक्रिया पूरी पूर्ण है, जैसे जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वैसे वैसे कर देंगे हम। अगर धरने से बात चलेगी तो धरना तो खैर करना ही पड़ेगा, अगर इस तरह से होता है कि भैया अगर इनका निकाल दिया तो सीधी सी बात है गवर्नमेंट भर्ती और फंसा रही है। सीधी सी बात यार, आप मेरी एक सिंपल बात सुन लो, अगर जियो में परिवर्तन होता है, जब अगर मूल जियो में परिवर्तन होता है भैया, तो सीधी सी बात है कि भर्ती का बेड़ा गर्क। मूल जियो में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। और जितने मेरे भाई, मैं आपको सच बता रहा हूँ, तेरह बैच से बीटीसी हूँ यार, एक्सपीरियंस भी अच्छा खासा है, तीन चार भर्तियाँ सामने से गुजर गई हैं। आपने भी बेरोजगारी देखी कहाँ है, हमसे पूछो ना बेरोजगारी क्या होती है, और हमारे उन भाइयों से पूछो जो ग्यारह से बेरोजगारी देख रहे हैं, कैसे लड़ना है हमें मालूम है। आप लोगों को तो नया नया दिख गया, कोर्स पूरा नहीं हुआ, सीधे जॉब मिल गई, तो इसलिए सोच कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है तुम लोगों के तो। ठीक है, चिंता ना करो, सब कुछ फिर वही कहानी होगी। इकतीस हज़ार सेलेक्ट हो तो लास्ट दिन नहीं लगवाऊंगा, एक जिस दिन काउंसलिंग करा रहे हो ना उसी दिन स्टे लगवाऊंगा। और स्टे में कुछ भी नहीं है इस बार तो, इस बार तो कुछ भी नहीं है। पिछली बार तो फिर भी बहुत बड़े बड़े मुद्दे थे। हाँ प्रफुल्ल भाई, इतना आसान नहीं है यार, है ही नहीं आसान, क्या संभव नहीं, मुझे तो असंभव लग रहा है, कैसे कर देंगे ये लोग। फिर भी यार देखो लोगों ने धरने का इंतजाम कर रखा है और सरकार पे प्रेशर डाल रहे हैं, गवर्नमेंट तो प्रेशर में आके कुछ ना कुछ करेगी। लेकिन हमें यार यही लगता है कि भर्ती अगर सबके साथ हो तो ज़्यादा बेस्ट है, इतना अड़ंगा ना करें, इतनी मेहनत भी ना करनी पड़े यार। अभी तो फिर अब तो बहुत कुछ करना पड़ेगा अगर इन्होंने इकतीस हज़ार की बात कर दी तो बहुत सारे काम करने पड़ेंगे। बाकी भाई बता दो, कल सब बहुत ज़िद कर रहे थे भैया बताओ भैया बताओ, आज किसी को कुछ पूछना हो तो बता दीजिए। हम्म, वही चीज़ है, मैं बता दे रहा हूँ आपको भानु भाई, यही कोशिश हमारी भी है यार। सैंतीस पद हज़ार पद जोड़कर ये लोग भर्ती कर सकते हैं, लेकिन कहना तो वही है ना कि भर्ती करना चाहेंगे तब ना, वो भी नहीं चाहते भर्ती करना, और उन्हें मालूम है हम लोग चूहा बिल्ली की तरह लड़ते रहेंगे, हम खुद भी नहीं चाहते भर्ती लेना, और कुछ नहीं है। भैया आशीष भाई, ऐसे काम नहीं हो पाएगा यार कि कल हम लोग भी चलें, इसके लिए रणनीति बन रही है। अभी देखें तो इकतीस हज़ार की लिस्ट जारी होगी या नहीं होगी।
ये जितने अभी ये नेता कूद रहे हैं ना, इनको सबको ये लग रहा है कि ऊपर से पद उठा लिए जाएंगे, जो आज चुप बैठे हैं, एक एक का नाम नहीं है, क्योंकि हमें पता है नियुक्ति हमें लेनी है और कैसे लेनी है। फिलहाल इकतीस हज़ार की टेंशन मुझे नहीं लगता अब ज़्यादा बड़ा मुद्दा है ये, इसमें ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी टेंशन मत लो। कल बहुत सारे भाई मुझे फ़ोन कर रहे थे, बार बार फ़ोन कर रहे थे कि भैया कुछ बताओ बताओ, तो मैंने सबसे ये बात कही कि भाई शाम को बता पाऊँगा, तो वही चीज़ है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कुछ नहीं, इकतीस हज़ार पे नहीं कर सकते, मूल जियो में परिवर्तन करना इतना आसान नहीं है, और अगर सरकार जिद में आके करती है तो भर्ती और फंसेगी। आप चिंता कतई ना करें। अरे भैया प्रेशर का मतलब यही है यार, वही कह रहा हूँ कि यार ये तो सोच रहे हैं ना प्रेशर होगा, कल जाके प्रेशर करोगे आप और वो भर्ती बहाल कर देंगे, इकतीस हज़ार को नियुक्ति दे देंगे। हाँ हाँ बिल्कुल पुनीत भाई सही कह रहे हैं पटेल साहब आप, इकतीस नौ तारीख को धरना है इन लोगों का, करने दीजिए। देखिए हक है यार, मैं उनको, मैं किसी को नहीं रोकता, सब देखो सब रोजगार के लिए लड़ रहे हो, लड़ो आराम से लड़ो, सब रोजगार के लिए रहो। लेकिन वही चीज़ है कि हाँ पुनीत भाई लिस्ट तो आएगी यार, सुना तो जा रहा है लिस्ट आएगी, लेकिन मुझे यार ये चीज़ संभव लग नहीं रही है। अब बाकी देखो ये लोग क्या सोचते हैं। अरे गंगवार साहब ऐसा है भैया, देखिए सरकार तो सच्चाई ये है, सरकार तो नियुक्ति नहीं देना चाह रही, वो तो ना इकतीस हज़ार को देना चाह रही है ना सड़सठ हज़ार को। वो तो नियुक्ति देना चाहती थी लेकिन उसने गड़बड़ खुद ही कर दी है। इनको पता है इन्होंने चयन सूची में भी गड़बड़ किया है और आगे भी गड़बड़ कर रहे हैं, इसीलिए तो ये सब कर रहे हैं इस समय। जितने मेरे भाई खुद को सिलेक्टेड मान के ये कर रहे हैं ना, अभी साथ नहीं दे रहे हैं और बढ़ रहे हैं इकतीस हज़ार में और इधर इधर में इकतीस सैंतीस से बटे पड़े हैं। हमें, हम तो सैंतीस वाले तो तैयार हैं हर चीज़ के लिए, हमसे तो आज धरने को कह दोगे आज हम खड़े हो जाएंगे, हमसे तो जिस तरह से समर्थन चाहो उस तरह से समर्थन ले लो। हमसे तो कहोगे ना कि अगर रोड पे लेट जाओ वहाँ पे जाके लखनऊ में, हम रोड जाम कर देंगे, लेट जाएंगे सबके साथ, हमें कोई समस्या नहीं है। यादव जी अभी ऐसे नहीं बता सकते क्या प्लान है, प्लान जो भी है बहुत अच्छा है, कोई समस्या नहीं है। अरे भैया वही चीज़ मैं कह रहा हूँ ना, इतना आसान जियो में संशोधन करना अगर होता तो ये इतने दिन से लटका देते क्या? पंद्रह सोलह दिन हो गए यार। उन्हें खुद देखो अधिकारी यार कोई बेवकूफ़ नहीं है, अधिकारी बेवकूफ़ नहीं है। अरे वो फेक वायरल हो रहा है पटेल साहब, वो जो मंत्री जी का मैसेज है वो फेक वायरल होता है, सही नहीं है वो। और अगर जियो बदलना इतना आसान होता, अधिकारी बेवकूफ़ नहीं है यार, अगर अधिकारी बेवकूफ़ होता तो अब तक बदल दिया होता। उन्हें पता है एक बार जियो बदल गया तो भर्ती का बेड़ा गर्क। वही हमने यार सीधी सी बात, अभी अगर तुम में से जो भी कोई हमारे भाई हैं जो थोड़े पुराने हैं हमारी तरह के हैं, तेरह चौदह बैच वाले हैं, उनसे पूछो आप, और कुछ ग्यारह बैच वाले बीएड भाई हैं उनसे पूछो आप, हमेशा पुराने जियो बहाल होता है।
नया जियो कभी बहाल नहीं होता। नया जियो अभी बहाल करके कुछ भी करते हैं ये लोग, हम साला सुप्रीम कोर्ट से आगे ले आएंगे, हमें क्या समस्या है। थोड़ा लड़ना पड़ेगा। अब वो जितना देखो हम परेशान हो रहे हैं, वो सरकार समझ जाएगी। वक्त आएगा यार, हर किसी का वक्त आता है, हमारा ही वक्त आने ही वाला है, हमारा वक्त आने वाला है। फिर हम सरकार को दिखाएंगे हमें जैसे प्रताड़ित किया है। भर्ती तो देखो हम इनसे लेके रहेंगे। एक बार नियुक्ति में इनने नाम दे करके हमारा, हमें नियुक्ति दे दी, नियुक्ति तो हम ले लेंगे, बस यही हो सकता है। समय तो वैसे ही डेढ़ साल से दो साल से होने वाले हैं, इंतजार किया और कुछ समय इंतजार कर लेंगे, लेकिन भर्ती तो लेंगे इनसे, नियुक्ति चाहिए, ठीक है। हाँ भाई तो चीज़ है यार, कृष्णा भाई सही करो आप, जिसका जिस तरह से हो रहा है वैसी लिस्ट जारी करवा रहा है। लेकिन सच्चाई ये है, मैं बताया तो आपको लिस्ट कैसे जारी होगी। अगर इन्होंने जियो में संशोधन कर दिया तो ये एक लाख छियालीस हज़ार के सापेक्ष ही लिस्ट बनाएंगे, सारे रिजर्वेशन को फॉलो करके। और उसमें सबसे बड़ा नुकसान जो होगा वो अनरिजर्व कैटेगरी का होगा। आप देख लेना, मुझे दो हज़ार बच्चे सेलेक्ट करके दिखा दो अनरिजर्व के, डंके की चोट पे कह रहा हूँ मैं ये बात, ठीक है। जो भी ये सोच रहे हो कि बस ऐसी कुछ भी कह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सरकार एनसीबीसी में अब तक सही जवाब नहीं दे पाई है, इसलिए वो जानती है कि हमने गलती कर दी, ठीक है। और दूसरी गलती वो करें और गलतियां होंगी हमसे, इसलिए वो और गलती कर को छुपाने के चक्कर में ही तो कि गलती ना हो सब ये मतलब अभ्यर्थियों पे ये सब सारा टीकरा गलतियों का फोड़ दें कि तुम ही तो लड़ते हो। जैसे पहले गलती सरकार ने की कि पहले नहीं लगाई ने कट ऑफ, फिर हम लोग को लड़वा रहे हैं। यार हमें नौकरी चाहिए थी या हमारे पास इतने पैसे कि हम जाके सुप्रीम कोर्ट देख रहे हैं, हाई कोर्ट देख रहे हैं। निदेशक जी उस दिन बोले, मैंने निदेशक जी साहब बोला, मैंने कि सर गलती आप लोगों की थी। बोले तुम हमें कैसे ब्लेम कर रहे हो? मैंने सर आपको ब्लेम नहीं करेंगे तो किसे करेंगे। वो चीज़ ठीक नहीं है, लेकिन अब क्या कह सकते हो यार, वो प्रशासन है, उससे क्या कह सकते हैं। अभी वक्त आएगा उनसे भी कहेंगे, सब कहेंगे, हर तरह से कहेंगे। अरे नहीं यार अग्रवाल भाई, आप कैसी बातें कर रहे हो यार, इकतीस हज़ार वाले वो हम ही में हैं अभी चार दिन के लिए, वो बस कुछ नहीं, वो कहते नहीं कि सुबह का बोलो शाम को घर आता है, चार दिन बाद शाम को घर आएंगे, फिर हम ही से कहेंगे भैया चंदा दे दो, लड़ाई लड़नी है, फिर से करनी है। वो कोई बात नहीं है, ये सब बाहर के कहीं के नहीं है, इनको जो करना है वो करें, हमें जो करना है वो हम करेंगे। हम यही तो गलती कर जाते हैं, लोकतंत्र है भाई, सभी को अधिकार है। हमें तो सीधी सी बात है, हमें तो सिर्फ अपने अपना देखना है। हमें तो हमारा तो मेन मेन लक्ष्य यही है कि सड़सठ हज़ार को चयन एक साथ हो, ज़्यादा बेस्ट वही चीज़ है, आगे विवाद नहीं बनेंगे। और ऐसा नहीं है कुछ भाई ये सोचते हैं कि नियुक्ति ले लेंगे ले लेंगे बाद में क्या होता है। भैया हमारे शिक्षा मित्र भाइयों से पूछो, नियुक्ति लेने के बाद क्या हुआ उनके साथ। देखो गलत तरीके से कुछ भी अगर काम होगा ना, रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करे बिना, आप जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसको अगर उसके साथ में अगर काम करेंगे कि जैसा नियम बना हुआ है, जैसे करके नियुक्तियां होती हैं, और देखो मैं जानता हूँ क्या क्या गलती गवर्नमेंट ने की है, हर बात कहाँ तक बताऊँ आपको यार, फिर कुछ लोग कहेंगे कि अब तुम ये कर रहे हो, कुछ लोग कहेंगे वो कर रहे हो, तो इसलिए सब बातों को छोड़ के मैं सीधी सी बात कहता हूँ यार कि हमें सीधी सी बात है, हमें नियुक्ति के ऊपर विचार करना है और हमारा यही लक्ष्य है कि सारी सभी को एक साथ नियुक्ति मिले। श्याम भैया नमस्कार भैया। और सबको एक साथ नियुक्ति मिले तो ज़्यादा बेस्ट है और उसी के लिए हमारी लड़ाई है। बाकी मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो सरकार मूल जीवन में परिवर्तन करना चाह रही है, ये होना नहीं चाहिए, किसी कीमत पे नहीं होना चाहिए। और अगर इन्होंने कर दिया तो फिर भर्ती लटक गई। ये तो मैं बता के आपको बता सकता हूँ कि अगर इन्होंने जियो में परिवर्तन कर दिया तो भर्ती लटक गई। और दूसरी बात बता सकता हूँ, भर्ती लटक गई, ये नहीं है कि इकतीस हज़ार को भी ज्वाइनिंग मिल जाएगी या किसी को ज्वाइनिंग मिल जाएगी। ये तो मैं लिख के दे सकता हूँ, जिस दिन नियुक्ति होगी सड़सठ हज़ार की एक साथ होगी। अब अब इन्हें करने दो जितना ड्रामा करना है, फूट डाल रहे हैं ना, डालो फूट यार, कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमारे लिए। हम तो वैसे भी ये मान के चलते हैं कि हम दस ही, हम अकेले ही हैं, दस बारह लोग, वही लड़ लेंगे, बाकी इतनी किसी की आवश्यकता नहीं है। जो भाई साथ आएगा वो अपने लिए आएगा और हमारे लिए थोड़े जा रहे हो तुम। हमें तो कोई अपनी यार एक <laughs> कह दूँगा ना, किसी एक महीने की सैलरी यार दे दियो तो कोई नहीं देगा एक महीने की सैलरी। और वो भी सभी तक सब साथी हैं जब तक नियुक्ति नहीं हो रही है। नियुक्ति होने का तो फ़ोन नहीं उठाते लोग, इसलिए आप चिंता ना कीजिए। बाकी यही चीज़ है, अगर चाहेंगे तो सब साथ रहेंगे। कहते हैं बचपन में वो कहानी जो पढ़ी थी लकड़ी वाली कि जब सब मिलके लड़ोगे तो कोई वैसे ही नहीं हरा सकता हमें, और अकेले अकेले लड़ोगे तो टूट तो जाओगे ही। ये तो संभव भी नहीं है कि एक आदमी एक आदमी अगर खड़ा भी हो जाएगा ना, एक क्या दस लोग भी खड़े हो जाओगे ना एस सी में, तो डंडे मारने की तो जरूरत ही नहीं है, गोदी में ले लेके सबको फेंक आएंगे वो। और ऐसे तुम हज़ार लोग दस हज़ार लोग खड़े हो तो किसी के बस की नहीं है तुम्हें उठा के भी सके, तुम्हारी बात भी सुनी जाएगी। यही चीज़ आपके क्या बोलते हैं, अगर आप न्यायालय में जाते हो तो भी यही चीज़ है कि अगर आप वहाँ पे एक दो करके जाओगे तो भैया सुप्रीम कोर्ट में तो लड़ भी नहीं पाओगे। जब बड़ी संख्या होगी ना तो आप अच्छे से अच्छी लड़ाई लड़ सकते हो। चिंता ना कीजिए, इतनी बात मैं सबको डंके की चोट पर करता हूँ, जो भी भाई साथ रहेगा उसे नियुक्ति मैं दिलाऊंगा, ठीक है। और ऐसे भर्ती नहीं होगी, ये भर्ती एक साथ ही संभव है। इन्हें करने दो जितना कर रहे हैं, जिसको जो करना है करने दो। आप लोग साथ खड़े रहो मेरे, मैं आपको नियुक्ति दिलाऊंगा। साथ में एग्ज़ाम दिया है तो साथ में ही नियुक्ति लेंगे। ये जो आज कल अभी एक भाई ने मेरे को कल पोस्ट किया, मैसेज किया, बोला भैया आपको जलन क्यों हो रही है? अरे भैया मुझे किसी जलन नहीं है यार, मुझे क्यों जलन होगी? अगर कल को जो, जो मेरा भाई बोला ना तुम्हें जलन क्यों हो रही है, कल को अगर मान ली मेरी, मेरी मेरिट कम होगी ना और पता चली मैं ओबीसी में हूँ, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा उससे कम में, उसका नहीं हुआ तो उसे जलन होगी नहीं होगी? तो भैया जलन सबको होगी यार, ये तो संभव ही नहीं है, इंसान हैं हम, हमारे अंदर जलन तो कूट कूट के भरी है।
ठीक है, वो इससे कोई फ़ायदा नहीं है जलन और इस तरह के मैसेज यार मत किया करो कि तुम्हें जलन क्यों हो रही है और जिसका हो रहा है होने दो। भैया मैं किसी को क्यों रोक रहा हूँ, मैं तो अपने लिए लड़ रहा हूँ यार। मैंने भी क्या किसी से कहा कि धरना मत दो, मैं तो बस बता रहा हूँ कि हाँ धरना दिया आप लोगों ने, अच्छी चीज़ है यार, और कुछ करवाओ तो। लेकिन बस यही चीज़ थोड़ा अफसोस तो होता है यार कि अब तक तुम साथ खड़े थे, चंदा लिया आपने हमारे कहने से, हमसे कह कह के साठ पैंसठ साठ पैंसठ, अब आप कह रहे हो कि आप महाचयनित हो <laughs> और अभी तो लिस्ट नहीं जारी हुई है, अभी आपको घोषणा कर दी। भैया जब तक लिस्ट ना जारी हो जाए घोषणा करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, क्योंकि फिर वही हिसाब ना हो कि जैसे कितने हो क्योंकि हमारे शिक्षाविद भाइयों की शिक्षाविद बनते ही कईयों ने शादियां कर ली, बड़े बड़े मकान खरीद लिए, आज बेचारों की दिक्कतें शुरू हो गई हैं। ऐसा हो किसी के साथ भी सकता है। कहते हैं हमारे यहाँ तो कहते हैं देसी भाषा में कि घमंड तो रावण का नहीं रहा था, तुम्हें किस चीज़ का घमंड है। और तुम लोगों ने तो कुछ ऐसा कुछ नहीं कर दिया, दो चार पाँच तुम्हारी मेरिट एक्स्ट्रा है हमसे यार। वो इसलिए क्योंकि तुमने जब हम हमने किया था ना उस समय इतनी टेंथ ट्वेल्थ में इतने, इतने नंबर नहीं आते थे जिस हिसाब से तुम्हें मिले हैं पेल पेल के नंबर, वही मेरिट लिए बैठे हो और कोई बहुत बड़ा तुमने तीर नहीं मार लिया है। सही है। बाकी इस तुम अगर बात करते हो, अगर ये कल को बात हो जाए ना कि सिर्फ इसी एग्जाम पे, ये सुपर टेट के एग्जाम पे मिलेगी नियुक्ति, तो भैया सब महाचयनित धरे के धरे रह जाओगे ना ही तुम्हारे इतने नंबर है, सबका मालूम है मुझे कितने कितने लेके बैठे हो फिर। और, और अगर सिर्फ यही नंबर ही लाना वो हो गया कि तुम योग्य ज़्यादा हो गए, तो फिर वो के एल पटेल को उन्हें क्यों गलत कहते हो तुम लोग, धर्मेंद्र पटेल को गलत कहते हो? अरे वो भी तो नंबर ला, कैसे सही यार, तुम्हारी नज़र में तो नंबर ही लाना योग्यता हो गई तुम्हारी। अरे बुरा लग भैया, किसी के लिए नहीं बोल रहा हूँ मैं, लेकिन थोड़ा यार बुरा लग गया। लोग कह देते हैं, ऐसा मैसेज करते हैं कि तुम्हें क्यों जलन हो रही है, तुम्हारे तुम मेंबर क्यों नहीं लाए, तुम भी चयन में आते यार। अरे शास्त्री जी आगे क्या करना है वो मैंने आपको शायद कल आप कल आपने फ़ोन किया था क्या, मैंने बताया था कि अभी कुछ चिंता ना कीजिए आप लोग, अभी देखिए लिस्ट जारी हो रही है नहीं हो रही है, कब तक जारी होगी लिस्ट, लिस्ट जारी होने दीजिए, उसके बाद रणनीति बनाएंगे। पूरा ही सब प्रक्रिया सेट है, आप बिल्कुल चिंता ना कीजिए, सारी प्रक्रिया सेट है। आपको बिल्कुल सही समय आने पर सभी को बता दिया जाएगा किसको क्या करना है, कहाँ आना है, कैसे समर्थन करना है, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। बिल्कुल यार कृष्णा भाई सही कह रहे हो आप, यही सच्चाई है और कोई सच्चाई नहीं है। सबको पैसा कमाना है। अब कहानी ये है, अब मालूम है लोगों को पैसा मिलना है नहीं। अरे यार फिलहाल हमें यार कृष्णा भाई अपने आप लड़ाई लड़नी है। और शास्त्री जी आप चिंता ना कीजिए भैया, सही समय आने पर सबको रणनीति बता दूंगा। और भैया किसी को अगर और कुछ थोड़ा सा पूछना हो तो दो मिनट के लिए और कुछ पूछ लीजिए।
कोई समस्या हो तो। बाकी इतना मैं फिर से एक बार आवाज़ दिला देता हूँ। हम्म। अरे पांडे जी क्या करूँ भैया यार, और कर भी क्या सकते हैं, हमें तो यार लड़ना ही है अपने हक के लिए। ऐसा थोड़ी ना है अगर कोई, जैसे एक, एक आप बताइए, एक मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे एक एग्जांपल से समझाता हूँ मैं। अगर मान लीजिए किसी का परिवार होता है और कुछ उसके घर में एक पिताजी कमाने वाले होते हैं, अगर कुछ ऐसा हुआ कि जैसे मान लीजिए पिताजी ना रहे, तो क्या बच्चे जीना छोड़ देते हैं? नहीं छोड़ते ना। ऐसे ही मान ली कल को सब नेता बने बैठे थे हम पे ही, और अब अगर मान ली वो चयन सूची में आ रहे हैं तो क्या हम ये सोच के बैठे हैं कि हमें नौकरी नहीं चाहिए? अरे खुद लड़ेंगे यार, खुद से करेंगे। पहली बात यार भैया, ज़िंदगी भर बीत गई, सब कुछ अपने आप ही किया है। कोई हमारा कोई गॉडफादर थोड़ी बैठा है एस सी आर टी में जिसने हमें नियुक्ति <laughs> नाम दिलवा दिया हो चयन सूची में। यहाँ तो भैया टेंथ ट्वेल्थ में भी नंबर सब मेहनत के ही लाए हैं आज तक, किसी ने समर्थन ना किया, ना कभी पैसे दिए। और वही चीज़ है यार, सीधी बात है, हमें नियुक्ति चाहिए। और दो बातें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं कि जो मूल जियो वाली बात है, जो जो भी होगा, अगर नया जियो बनता है तो नया जियो बनने का अर्थ है भर्ती फंस गई, भर्ती फंस गई पूरी तरह से। और जियो में परिवर्तन होने को तो ये कुछ भी करते हैं, होता नहीं है वैसे, लेकिन अगर हो गए फिर हम सुप्रीम कोर्ट से बहाल कराएंगे, कोई इसमें बहुत बड़ा इश्यू नहीं है, वो हम करवा लेंगे। कैसे कराना है मालूम है, कैसे कराना है। और ये बात भी मैं आज अब भी कह रहा हूँ, कल मैंने एक पोस्ट भी डाली थी, आज भी वही बात कह रहा हूँ, डंके की चोट पे कहता हूँ जो बात कहता हूँ, दस मिनट नहीं टिकेगा ये मुद्दा इनका। क्योंकि सीधी सी बात है, सरकार से अगर हम जाके सिर्फ इतनी सी बात कह देंगे ना, अगर सुप्रीम कोर्ट में दो पी I L डाल के, सॉरी, एक अपने सुप्रीम कोर्ट में हम इतनी सी बात अगर हमने कह दी अपनी अपने हक के लिए कि साहब इतने पद थे, इतने पद उनको दे दिए गए, इतने पद कैसे दे दिए गए, अभी अनरिजर्व वाले हैं बेचारे, कहाँ से इन्हें पद दिए जाएंगे यार। जो बच्चा सेलेक्ट है, अट्ठारह हज़ार भाई मेरे सेलेक्ट हैं अनरिजर्व कैटेगरी में, जनरल वाले, अब अट्ठारह हज़ार में से तुम दो हज़ार को ज्वाइनिंग दोगे तो बाकी क्या क्या करेंगे सोलह हज़ार। अब पता चलता है कि वो अठहत्तर लेके अठहत्तर मेरिट है, फिर भी बेचारा बाहर है। मतलब और क्या सबको क्या सबको क्या शिक्षा में तो समझ रखा है कि एक सौ चार मेरिट है, छियानवे मेरिट है, और पैसे पता चलती है सेकंड डिवीज़न से पास हो रहे हैं। तो वही चीज़ है, कुछ नहीं हो रहा है अब इनका। इन्हें इकतीस हज़ार का एक वो पब्लू इनने दिया था, कुछ भाइयों ने उसे बहुत ज़्यादा सीरियस ले लिया। बिल्कुल दुष्यंत भाई, ये तो हमें मालूम है यार, नौकरी छीननी पड़ती है, इसीलिए तो हम कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए और इसी के लिए सबको मोटिवेट कर रहा हूँ भाई कि ये तो जैसे कुछ भाई कहते हैं कि नेता आगे नहीं आ रहे, अरे भैया नेता आए तो स्वागत है, हम तो चाहते हैं। मैं तो अब भी भैया हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सभी नेताओं से, जितने मेरे भाई हैं जो कुछ टीमों को लीड करते हैं और जो डिस्ट्रिक्ट वाइज, जैसे सबसे अच्छी चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको, जितने ज़िले हैं ना हमारे, हर ज़िले में कुछ हमारे भाई हैं जो वहाँ से लीड करते हैं टीमों को, और उन्हें ये भी मालूम है किसका सिलेक्शन कैसे हो रहा है, किसका नहीं हो रहा है। कृष्णा भाई नंबर मेरा वही है यार, seven nine zero six eight three nine two eight nine, इस पर कॉल कर लीजिएगा, बाकी नंबर मैं डाल दूंगा थोड़ी देर बाद। और वही चीज़ बता रहा हूँ, तो भैया जितने लोग हैं यार प्लीज़ साथ आ जाओ यार, आप अपना नंबर दे दीजिए सब लोग, मैं आपको कॉल कर लूँगा, क्योंकि मुझे लगता है सबको मिल के लड़ना पड़ेगा, वरना कहानी। और यार अब ये चीज़ें भूल जाओ, वो वाली बात सब छोड़ो यार, अब जितना होना था सब कुछ हो गया, अब सिर्फ नौकरी पे आओ। अब ये सब बात छोड़ो कि मुझे इससे क्या लाभ होगा, या मुझे मेरा नाम क्यों नहीं आएगा, या मुझे पैसा नहीं मिलेगा। अब पैसे वैसे कमाने का समय गया, पैसा जिसने जितना कमा लिया जैसे भी कमा लिया, मैं किसी को वो नहीं कर रहा हूँ, ठीक है यार, जो मेहनत करता है यार थोड़ा बहुत तो लेगा, ऐसा थोड़ा है कि हम सही बात कर रहा हूँ सोम भाई, नेता चले अभिनेता बनने, अरे जिसका हो रहा है यार वो क्यों आएगा, सीधी सी बात है। लेकिन बुरा लगता है यार कि तुम अब कह रहे हो कि इकतीस हज़ार, एक तो महाचयनित घोषित कर रहे हो, फिर हमें कह रहे हो हमसे जल क्यों रहे हो। नहीं यार, नहीं जल रहे हम किसी से। अरे उत्कर्ष भैया क्यों टेंशन हो रही है यार, मैंने कहा ना आपसे कि जब भर्ती होगी सड़सठ हज़ार पे होगी, इन्हें करने दो जितने करते हैं। एक बार जब मूल जियो में परिवर्तन करें तो सरकार एक बार एक बार परिवर्तन कर दे सरकार, खुद सरकार को समझ में आएगा कि हमने कितनी बड़ी गलती की है। इसी भर्ती को लेकर के जो इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं बाईस का, इसी भर्ती को बाईस तक लटका के। अच्छा हाँ, ए, ए, एक यार इंपॉर्टेंट बात बिल्कुल लास्ट में। हाँ संजू बाबा बरेली से हूँ भैया, मैं बत, एक लास्ट बात बताऊँ आपको। आपने सुना कल को बावन हज़ार पदों का वो ब्यौरा दिया गया है, सरकार वो बावन हज़ार पदों पर नियुक्ति निकालेगी अभी, मतलब ठीक वही अड़सठ पाँच सौ ऐसा हिसाब होगा कि जो बच्चे रह गए उन्होंने इकतालीस हज़ार को ज्वाइनिंग दे दी, बाकी जो रह गए वो रह गए, उनका आज तक कोई पता नहीं है, केस चलता ही पड़ता उनका, दो साल हो गए। और हमारे नंबर आ गया था उनहत्तर हज़ार का। यही हमारे साथ करना चाह रही है, नए पद निकालना चाह रही है। हमारी भर्ती में जो उनका जो मूड है कि इकतीस हज़ार को दे देंगे हम, बाकी लटका देंगे, तो हम लटकने देंगे नहीं, करने दो इन्हें जितना करना है। सभी भाई मेरे साथ, कौन जियो रद्द करा रहा था सोम भाई? मैंने तो जियो रद्द कराने की बात ही नहीं की, मैं तो ये कह रहा हूँ सरकार जियो को रद्द कराना चाह रही है, सरकार नया जियो लाना चाह रही है, और जो नया जियो आएगा वो रद्द होगा। अब भी लिख के दे सकता हूँ मैं आपको, कोई भी नया जियो इन्हें बनाने दो रद्द होगा, यहाँ से नहीं होगा, धरने से नहीं होगा तो सुप्रीम कोर्ट से होगा, समझे। जियो वही होता है जो एक बार जियो जारी होता है, पहला जियो होता है जो मेन वही माना था, उसी पे नियुक्ति होती है हमेशा, सही है। चलिए, हाँ सही कह रहे हो सुन भाई, गवर्नमेंट यार, गवर्नमेंट कुछ करे ना, गवर्नमेंट तो देखो सीधी बात है वो भर्ती को फंसाना चाह रही है। फिलहाल दो तीन बातें जो मैंने कही उसमें किसी को अगर कोई शंका हो तो एक बार पूछ ले।
हाँ यार सही कह रहे हो कृष्णा भाई, ये लोग कह रहे हैं ऐसा भैया, मुझे तो मैसेज आ रहे हैं यार बहुत सारे, मुझे तो बहुत सारे। अरे सौरभ भाई कोई फ़ायदा नहीं होगा, जिस दिन वो लोग पहुँच रहे हैं उस दिन हम लोग भी पहुँचे। वो तो क्या होता है ना, खिचड़ी पक जाएगी, आधे लोगों को वही चीज़ होएगी। जब कुछ हमारे पहले एमआरसी वाले गए थे, अपना विरोध कर रहे थे, कुछ लोगों ने सोचा कि ये साढ़े सैंतीस वाले हैं, वहीं वहाँ वो हो गई। इन्हें करने दो यार, मैं कह रहा हूँ आपसे नियुक्ति नहीं होने दूंगा, नियुक्ति सड़सठ हज़ार पे ही करवाऊँगा, ठीक है। सभी को ये चीज़ पता है, चिंता ना जी की नियुक्ति मिलेगी सबको। चलिए भैया नमस्कार, और किसी को कोई समस्या हो तो मेरे नंबर पर कॉल कर लीजिएगा। ठीक है भैया, धन्यवाद सभी का।